ENIT S I O programmer में जो भी कॉमन एरर्स जो आती है, यानी कि जो प्रॉब्लम आती है यूज़रों के द्वारा बहुत बार पोस्ट किए जाने वाली कुछ कॉमन एरर जो है उसके बारे में ये वीडियो है। तो सभी यूज़र्स के लिए ये वीडियो ज़रूरी बन जाएगा और उसके जो भी सॉल्यूशन अभी मैं आपको बनाने बताने जा रहा हूँ, वो कभी ना कभी किसी ना किसी ने फेस किया ही होगा। तो आज मैं कॉमन प्रॉब्लम के सॉल्यूशन यहाँ पे बता रहा हूँ। तो अभी जब विंडोज़ 10 आया, विंडोज़ 10 आने के बाद में सबसे पहली जो एरर आई है कि it is necessary to update the firmware programmer. तो ये सबसे ज़्यादा अभी चलने वाला प्रॉब्लम है, सभी को ये प्रॉब्लम आ रही है विंडोज़ 10 के बाद में। बेसिकली है क्या कि इसके अंदर विंडोज़ 10 के एफ टी डी आई के ड्राइवर के बाद में ये एरर आना स्टार्ट हो गया है। तो इसके लिए भी मेरे पास में रास्ता है। जैसे कि समझो अभी मैंने ई एन ई का प्रोग्राम मैंने ओपन किया, तो जैसे ही मैं ई एन ई का प्रोग्राम ओपन करता हूँ, यहाँ पे बूट लोडर से वो लोड होता है और मैं यहाँ पे रैंडमली कोई भी सिलेक्ट कर लेता हूँ बोर्ड और इसको रीड करते हैं। तो यहाँ पे देखिए अभी ई एन ई आया। इससे पहले आपने देखा था वो जब I T आया था, तो कई लोगों की ये कंप्लेन आ रही है कि ये एरर बार बार आ रही है जब भी हम लोग इस सॉफ्टवेयर को रन करते हैं तो इस तरह से IT लिख के आ रहा है, यानी कि आपने लास्ट टाइम IT की आईओ को प्रोग्राम की थी तो फर्मवेयर आपको IT की ही यहाँ पे बताएगा, जिसकी वजह से ई एन ई आप प्रोग्राम नहीं कर पाओगे। तो वाइसा वर्सा दोनों तरफ ऐसा होता है कि जब आप IT करते हो और उस समय में आपने ई एन ई किया हुआ है, तो लास्ट टाइम आपने ई एन ई यूज़ किया था तो IT का प्रोग्राम रन करते हैं तब यहाँ पे ई एन ई आ रहा है, तो यहाँ पे ई एन ई नहीं आना चाहिए, यहाँ पे I T आना चाहिए, उसके बाद में ही ये I T को प्रोग्राम करेगा। तो ऐसी कंडीशन के अंदर ऐसे हम लोग दो तीन चार बार इसको रन करते हैं, कई कई बार प्रोग्रामर के ऊपर लगी जो रीसेट स्विच है उसको भी प्रेस करते हैं, लेकिन ये प्रॉब्लम एक कॉमन है। तो इसका एक सॉल्यूशन है। तो या तो आप ये करिए जो अभी मैं कर रहा हूँ कि जब तक आपको IT नहीं मिल जाती वहाँ पे, तब तक आप यहाँ पे इसको एग्ज़िट करिए, प्रोग्रामर के ऊपर रीसेट का जो स्विच है उसको प्रेस करके एक बार छोड़ दीजिए, फिर से इसको सिलेक्ट करिए और जब तक IT नहीं आता है तब तक आप ये प्रोसेस को दोहराते जाइए। और अभी मेरे पास में एक दूसरा रास्ता है, वो दूसरा रास्ता अभी मैं बताने जा रहा हूँ कि यहाँ पे अभी भी ई नहीं आ रहा है, अभी यहाँ पे IT करना है। तो आज ही मैंने एक सॉफ्टवेयर जो है वो अपलोड किया हुआ है, नया अपडेट जो है, और सभी यूज़र्स को मैं बताना चाहूँगा ENIT का टर्बो एडिशन का नया सॉफ्टवेयर जो अपडेटेड है उसको आप डाउनलोड कर लीजिए। अभी इसके अंदर क्या-क्या फैसिलिटी है, तो IT की एक सौ के बी की फ़ाइल, 192 के बी की फ़ाइल, 256 के बी की फ़ाइल, इसका भी सपोर्ट इसके अंदर अभी दिया गया है। हालांकि अभी ये पूरा टेस्ट नहीं हुआ है, लेकिन आप जैसे जैसे काम करते जाओगे वैसे वैसे हम लोग आईटी के बारे में जो भी 192 के बी या फिर 256 के बी की आप हमें यहाँ पे ग्रुप में अपडेट दीजिए, या फिर कोई एरर आती है, कोई प्रॉब्लम आती है तो भी आप हमें बताइए। तो इस तरह से नए सॉफ्टवेयर के अंदर एक तो आ गया कि आपको 192, 192 और 256 ये दोनों जो है फाइलें उसको वो अभी ENIT SIO programmer से हम लोग प्रोग्राम कर सकते हैं। तो नया सॉफ्टवेयर आया, उसके साथ ही साथ में आपको और एक चीज़ देखने को मिलेगी। अभी जब हम लोग वापस एरर के ऊपर आते हैं तो हमारी जो एरर जो थी कि नेसेसरी टू अपडेट firmware वाली जो एरर आ रही है, अपडेट द firmware programmer, इसको सॉल्व किस तरह से करें। तो इसके लिए अभी हम लोग करना ये है कि जब आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करोगे आपको इसके अंदर एक chip forty five boot two underscore G U I करके एक जिप फाइल मिलेगी। सबसे पहले आप इसको एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, और एक्सट्रैक्ट करना है यहीं पे आप कर दोगे तो भी चलेगा। और एक्सट्रैक्ट करने के बाद में आप इसके अंदर जो सेटअप है वो सेटअप को रन कर लीजिए। मैं यहाँ पे सेटअप को रन कर देता हूँ, और जैसे ही आप यहाँ पे सेटअप को रन करोगे यहाँ पे वो प्रोग्राम फाइल्स के अंदर इसको ये इंस्टॉल कर देगा। मेरा ऑलरेडी इसके अंदर इंस्टॉल है ही, इसलिए मैं यहाँ से उसको कैंसिल करता हूँ, लेकिन आपको इंस्टॉल करना है। अभी करना यह है कि यहाँ पे आके chip forty five boot two dot G U I ये एक एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर है, इसको आपको रन करना है और इसके द्वारा अभी आपको ITE का firmware अपलोड करना है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपका ENIT का कौन सा पोर्ट है? तो अभी मैंने ENIT का programmer लगाया हुआ है, तो मैं अभी इसको एक बार निकाल देता हूँ। तो निकाल दिया, आपको यहाँ पे दिख रहा है तीन ही पोर्ट दिख रहे हैं। जैसे ही मैं ENIT का programmer कनेक्ट करता हूँ एक और पोर्ट यहाँ पे दिख जाएगा। तो यही है हमारा ENIT का पोर्ट। आपको कॉम्पोर्ट सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको बॉड रेट यहाँ पे ये सिलेक्ट करना है ग्यारह one one five two zero zero, ये दोनों कर लिया। उसके बाद में आपको यहाँ पे सिलेक्ट फ्लैश हेक्स फाइल है तो इसके ऊपर क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आपको आ जाना है जहाँ पे हमारा programmer जो ENIT का टर्बो एडिशन का जो सॉफ्टवेयर है उसके अंदर उस फोल्डर के अंदर जा आ जाना है। और जैसे कि समझो मेरे के अंदर जी ENIT टर्बो एडिशन का फोल्डर है, उसके अंदर मुझे IT को लोड करना है तो मैं IT को सिलेक्ट करूँगा। अगर यही प्रोसेस मुझे ENE के लिए करनी होती है तो मैं ENE करने वाला हूँ, या फिर NPC यानी कि नोवाटॉन के लिए नोवाटॉन। तो इस तरह से अब अभी हम लोग चलते हैं कि इसको IT के ऊपर सिलेक्ट करते हैं और IT select करके इसको लोड करते हैं।
और लोड करने के बाद में यहाँ पे कनेक्ट टू बूट लोडर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो आप देख लीजिए यहाँ पे फिर से कॉम 16 और यहाँ पे बॉड रेट सिलेक्ट कर लिया, फिर select flash file, flash file के अंदर IT load. अभी हमें करना है कनेक्ट टू बूट लोडर। ये करेंगे, यहाँ पे स्टेटस अभी कुछ नहीं बताएगा। अभी आपको करना क्या है कि आपके programmer के ऊपर रीसेट का स्विच है, उसको एक बार प्रेस करना है। जैसे ही आप प्रेस करोगे यहाँ पे कनेक्टेड आ जाएगा और इस तरह से लाइट हो जाएगी। अभी इसको करना है प्रोग्राम फ्लैश। प्रोग्राम फ्लैश करोगे, अभी बूट लोडर जो है ये chip 45 बूट से वो बूट लोडर उसके ऊपर अपलोड कर देगा। और यहाँ पे स्टार्ट एप्लीकेशन पे एक बार क्लिक कर देना है और उसके बाद में एग्जिट कर लेना है। अभी आप यहाँ पे आके IT select करिए और IT select करके इसको सिलेक्ट करना है। ये सीधा ही लोड हो गया और IT यहाँ पे लोड हो गया। तो इस तरह से आप chip 45 से इसका firmware अपलोड कर सकते हैं। जब कभी भी ये प्रॉब्लम आपको बार-बार आती है तब, बाकी आपको हर बार इसी programmer से करना है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको वो ज़्यादा परेशान कर रहा है तो आप chip 45 का बूट लोडर यूज़ कर सकते हो। अभी मैं ई एन ई को रन करता हूँ और ई एन ई को रन करके देख लेते हैं यहाँ पे क्या आ रहा है। अभी यहाँ पे I T आ रहा है, तो इसको आप 2 3 4 बार इसको इस तरह से लोड करिए, या फिर आप फिर से मैंने जो प्रोसेस जो दोहराई है वही प्रोसेस हमें फिर से दोहरानी है ई एन ई के लिए। तो अभी यहाँ पे I T आ रहा है, अभी हमें लेना है ई एन ई। तो हम लोग वापस chip वाली जो फाइल है chip 45 उसको रन करते हैं, वापस 16 के ऊपर आ जाते हैं, इसको हम लोग एग्जिट कर लेते हैं। तो यहाँ पे बॉड रेट सिलेक्ट किया, यहाँ पे सिलेक्ट फ्लैश फाइल, अभी फ्लैश फाइल जो है वो अभी हमें लेनी है E N E E D I D. तो ये हमारी ई एन ई की हेक्स फाइल है, इसको आप करिए लोड, और लोड करने के बाद में connect to boot loader. Connect to boot loader करने के बाद में आपको प्रेस करनी है रीसेट स्विच। तो यहाँ पे इस तरह से आ गया कलर एक, और उसके बाद में करना है प्रोग्राम फ्लैश। तो अभी ये ई एन ई का firmware यानी कि ई एन ई का बूट लोडर उसने programmer के ऊपर लोड कर दिया, और स्टार्ट एप्लीकेशन और एग्जिट। और यहाँ पे आके जब आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो आप देख सकोगे यहाँ पे अभी ई एन ई आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ई एन ई आ चुका है। तो ये दो तरीके हैं, या तो आप इसको बार बार प्रोग्राम को लोड करो और दूसरा chip 45 chip 45 में फ़र्स्ट अटेम्प्ट पे ही वो आपका बूट लोडर काम करना स्टार्ट कर देगा। अभी जो ENIT S I O programmer के अंदर जो कॉमन एरर जो है, कॉमन एररों के अंदर अभी और एक एरर के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा, और वो है I T not detected busy I D error. तो बिजी I D error के लिए आपको ये ध्यान में रखना है कि कुछ चीज़ें जो है IT को प्रोग्राम करने के लिए जो हमें ज़रूरी है, वो उन सब चीज़ों को आपको पहले क्लियर कर लेना है। जैसे कि अभी जैसे हम लोग इस प्रोग्राम का फोल्डर को ओपन करते हैं तो यहाँ पे मैं आपको कुछ आईओ पिन की जेपीजी यहाँ पे बताना चाहूँगा जो यहाँ पे फोल्डर में है। तो सबसे पहला रीज़न क्या हो सकता है, तो कोई भी आईटी होगी जो प्रोग्रामेबल है उसके अंदर एक कॉमन थंब रूल है कि यही पिन्स जो है वो प्रोग्राम करने के लिए होती है, चाहे 8985 हो, 8887 हो या फिर चाहे कोई भी आईटी हो जिसके अंदर वो प्रोग्रामेबल है, तो उसके लिए आपको ये थंब रूल याद रखना है कि यही पिन प्रोग्रामिंग के लिए यूज़ होगी। तो आपको ये करना है कि सबसे पहले Laptop को एडेप्टर से कनेक्ट करिए, डीसी पावर सप्लाई को यूज़ नहीं करना है। और हम लोग उस ग्रुप के अंदर बार-बार लिखते हैं कि डीसी पावर सप्लाई को यूज़ मत करिए जब भी आप आईओ को प्रोग्राम करते हो तो। आपको इसका ओरिजिनल एडेप्टर ही यूज़ करना है जब कभी भी आप इसको प्रोग्राम करने जा रहे हो। और पहला नियम ये है आईटी को प्रोग्राम करने का कि पिन नंबर 36 टू 43 ये डेटा पिन है, इसके ऊपर कोई वोल्टेज नहीं होंगे। आपको समझो अभी एडेप्टर लगा के रखना है, Laptop को पावर ऑन नहीं करना है, उसको स्टैंड बाय मोड पे रखना है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर 36 टू 43 नंबर की पिन के ऊपर कोई वोल्टेज होंगे नहीं और आपको अभी जो वोल्टेज है उसको चेक करना है। यानी कि आप एडेप्टर लगाओ, प्रोग्रामर लगाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले 45, 58, 59, 60, 61, 62 और 63 इतनी पिनों के ऊपर आपको वोल्टेज चेक करने हैं। मिनिमम वोल्टेज यहाँ पे 2.8 वोल्ट होना चाहिए, मैक्सिमम 3.3 होना चाहिए। ये अगर इसके बीच में अगर आपका मल्टीमीटर को कोई भी रीडिंग आता है तो आईटी प्रोग्राम होने के लिए रेडी है। तो बिजी आईडी एरर आने में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, यहाँ पे वोल्टेज नहीं है। और ये वोल्टेज आपको दिया जाता है मदरबोर्ड के अंदर से, जो आपका वी एस वोल्ट होता है, यानी कि आपके वोल्टेज रेगुलेटर से जनरेट हुए वोल्टेज है।
तो पहले आप उसको रिपेयरिंग को देख लीजिए, उसके बाद में इसको प्रोग्राम करने के बारे में सोचिए। तो यहाँ पे वोल्टेज है तो आपको प्रोग्राम करने के लिए बिजी आईडी एरर नहीं आएगी। तो 58 टू 63, सॉरी मैंने यहाँ पे एक गलती कर दी है, यहाँ पे 45 के ऊपर भी आपको नहीं देखना है, 58 टू 63 ही देखना है, 55 के ऊपर भी नहीं आएगा। तो 58 टू 63 के ऊपर आपको चेक करना है, तो यहाँ पे 2.8 से 3.3 वोल्ट आना चाहिए। हमेशा ओरिजिनल एडेप्टर यूज़ करिए, या फिर आप एक्सटेंशन पिन यूज़ कर रहे हो कंपेटेबल एडेप्टर में तो उसको भी अवॉइड करिए, वो भी यूज़ मत करिए। FCC cable is faulty, FCC cable faulty का मतलब ये है, तो यहाँ पे एफसीसी केबल के अंदर अगर आपका केबल इस तरह से ख़राब है, यानी कि कोई भी कांटेक्ट उसका कनेक्शन में नहीं आ रहा है, तो आपको बिजी आईडी एरर दिखा सकता है। तो आपको केबल की कंडीशन चेक करनी है। ज़्यादा यहाँ पे बहुत बार इसका यूज़ होने के कारण ये केबल ख़राब हो, हो, होते हैं, तो यहाँ पे आपको केबल को रिप्लेस करना पड़ेगा। तो एक तो ये हो गया कि आपका केबल के कारण ये प्रॉब्लम आ सकता है। Wrong selected FCC cable 0.8 mm pitch और 1 mm पिच, इसके अंदर बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है। हालांकि ENIT का SIO programmer का जो पहला वीडियो था उसके अंदर बताया गया है कि किस तरह से 0.8 mm और 1 mm पिच के केबल आते हैं और उसको किस तरह से समझे। तो आपको यहाँ पे ये 0.8 mm का पिच है, ये 1 mm की पिच है, यानी कि दो पिन के बीच में जो है 1 mm का फासला है और यहाँ पे 0.8 mm का फासला है। तो इस तरह से आपको केबल का पिच सही सिलेक्ट करना है, जैसा आपका कीबोर्ड का कनेक्टर हो बिल्कुल वही केबल यूज़ करना है। Do not give a power while you are click step two but connect power before clicking on step three. तो इसका मतलब ये होता है कि जब कभी भी हम लोग सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं उस समय में आईटी के लिए आपको ये ध्यान में रखना है। आईटी के लिए ये होगा कि जब कभी भी आपने आईटी के ऊपर सिलेक्ट किया है तो जैसे ही आप यहाँ पे अप्लाई सेटिंग देते हैं और अप्लाई सेटिंग देने के बाद में इसके, इसको कनेक्ट करने से पहले, यानी कि अभी तो ये नहीं हुआ है इसलिए नहीं हाईलाइट हो रहा, लेकिन जैसे ही यहाँ पे आईटी आ जाएगा वो हाईलाइट हो जाएगा। तो अभी मैंने दो बार प्रोग्राम को स्टार्ट किया तो अभी आईटी आ गया है। तो अभी आपको एडेप्टर कब लगाना है, आपने पहले अप्लाई सेटिंग किया तब तक एडेप्टर नहीं लगाना है।
आप इसको क्लिक करने से पहले अभी आप एडेप्टर लगाओ और एडेप्टर लगा देने के बाद में सीधा ही कनेक्ट ओरिजिनल एडेप्टर वाले टैब के ऊपर क्लिक कर दो। तो यहाँ पे आपको आईटी का नंबर दिखाई देगा। अभी मेरा बोर्ड कनेक्टेड नहीं है इसलिए यहाँ पे कुछ नहीं बता रहा, लेकिन यहाँ पे आईटी का नंबर बताएगा, यानी कि आईटी के ऊपर नंबर लिखा है eight two two seven eight five eight six, तो वही नंबर यहाँ पे आपको दिखाई देगा। उसके बाद में ही आप रीड और राइट की प्रोसेस कर सकते हो। दूसरी चीज़ कि यहाँ पे अभी इस नए सॉफ्टवेयर के अंदर जैसे कि समझो कि आपका 128 के बी की फ़ाइल है तो यहाँ पे 128 के बी की फ़ाइल यहाँ पे राइट होगी। वैसे ही जो सपोर्ट अभी हम लोग जो ढूंढ रहे थे कि यहाँ पे 192 के बी या फिर 256 के बी की फ़ाइल इस प्रोग्राम से, प्रोग्रामर से हम लोग प्रोग्राम कर पाएंगे या नहीं, तो हमें यहीं पे वो साइज़ सबसे पहले बता देगा। तो आप इसको यहाँ पे सिलेक्ट करते हो, अभी हम लोग इसको बारी-बारी सिलेक्ट करते हैं। कोई 192 के बी वाला अगर फाइल है तो उसको अभी हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे N M A six zero one ये 192 के बी का है, तो यहाँ पे हमें 192 के बी बता दिया। तो वैसे ही यहाँ पे एक दूसरा भी एक बोर्ड है N M B four two one, तो 421 को देखते हैं, N M B four two one, तो 421 जो है वो टू फिफ्टी सिक्स के बी का आई टी फ्लैश फाइल है, तो वो हमें बता दिया। अभी यहाँ पे नए अपडेट के अंदर एक ऑप्शन यहाँ पे आ गया, if set block erase else chip erase. तो यहाँ पे आईटी के अंदर कुछ ब्लॉक ख़राब होगा तो वो इरेज कर देगा, उसको रिकवर करने का ज़रूर वो प्रयास करेगा। तो एक एरर जो हमारी आती है कि जिसके अंदर एक एरर कॉमन ये भी आती है, बहुत सारे लोगों ने पूछा हुआ है कि जब वेरिफिकेशन आता है तब वो एरर देता है कि डेटा मिसमैच हो रहा है। तो अभी इसके अंदर आपको इसको हमेशा चेक मार्क करके रखना है। वो हो सकेगा उतना ब्लॉक को वो रिकवर कर लेगा, लेकिन फिर भी अगर वो रिकवर नहीं होता है आपको दो तीन चार बार उसको राइटिंग करते रहना है। तो ब्लॉक क्रिएट, ब्लॉक उसको रिमूव करे, जो ख़राब ब्लॉक जो होंगे उसको वो इरेज करके फिर से उसको रिकवर करने का ट्राई करेगा। लेकिन फिर, फिर भी अगर फिजिकली वो ब्लॉक डैमेज है तो ऐसी कंडीशन के अंदर enit का प्रोग्रामर कुछ नहीं कर सकता, आपको आईटी को रिप्लेस करना ही पड़ेगा या फिर मदरबोर्ड के लिए दूसरा कोई प्रॉब्लम है उसके लिए भी आपको चेक करना पड़ेगा। तो ये हुआ आईटी के रिलेटेड कुछ कॉमन जो प्रॉब्लम आ रहे हैं उसके सॉल्यूशन। अभी दूसरा यहाँ पे आ रहा है कोई यहाँ पे जो always share connection photos programmer to motherboard along with the clear screenshot, यानी कि आप एक अच्छी तरीके से एक फोटोग्राफ शेयर करिए ग्रुप के अंदर, जिससे हमें समझने में आसानी हो कि कहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है।
और एक ऑप्शन है कि रॉन्ग डेटाबेस कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि आपने यहाँ पे जो भी कॉन्फ़िगरेशन सिलेक्ट किया है तो उसके अंदर शायद कुछ अलग नंबर हो या फिर अलग यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन में कुछ गलती हो जिसके कारण भी हो सकता है, या फिर जहाँ पे आपको पिन वन को अनचेक करना है और आपने वहाँ पे चेक करके रखा है तो भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये कुछ चीज़ें जो है आईटी के लिए आपको ये सब चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा। वैसे ही ENE के लिए जो प्रॉब्लम आती है सिमिलर प्रॉब्लम है और ENE के अंदर भी वही होगा, लेकिन ENE के अंदर आपको पिन नंबर बदल जाएगी जो वोल्टेज चेक करने की है वो। तो आप उस सॉफ्टवेयर के फोल्डर के अंदर चले जाइए। अभी हम लोग इसके फोल्डर के अंदर चले जाते हैं और उसके अंदर आपको मैं बताता हूँ ENE के लिए कौन सी पिन्स रहेगी जिसको आपको चेक करना है। तो आईओ पिन जेपीजी में जाइए और यहाँ पे ENE के लिए चेक करते हैं। तो ENE के लिए प्रोग्रामिंग करने के लिए 42, 59, 60, 61 और 62 बस इतनी पिनें ही काम में लगती है। और इसका एक मार्किंग मदरबोर्ड के अपने ENIT के programmer के ऊपर ऑलरेडी वहाँ पे आपको दिखाई ही देगा। यानी कि ENE की कोई भी आईओ होगी, कोई भी नंबर ले लो, तो उन सभी के लिए आईटी के जैसे ही है कि प्रोग्रामिंग पिन सभी की कॉमन है। आप यहीं से प्रोग्राम करोगे तो आपको हर बार ये जानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि मेरा ये नंबर है तो कौन सी पिन रहेगी प्रोग्रामिंग के लिए। ये थंब रूल है, आपको यही पिनों को ध्यान में रखना है, इसी को आपको कंसीडर करना है। तो यहाँ पे दो पिन और लिखी है, 33 और 37। ये दोनों पिनों का काम आईओ के अंदर कुछ भी नहीं है और हमें इसको कनेक्ट करने की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन मैंने इसको यहाँ पे क्यों लिखा हुआ है कि 33 और 37 नंबर की पिन के ऊपर अगर 3.3 वोल्टेज है तभी ये आईओ प्रोग्रामिंग के लिए रेडी होगी, नहीं तो ये आईओ डिटेक्ट ही नहीं होगी आपके ENIT के programmer से। तो आपको पहले ये चेक करना है, जब कभी भी आपकी ENE की आईओ डिटेक्ट नहीं हो रही है तो आप सबसे पहले इसके एडेप्टर को लगाए और लगा के आपको 33 और 37 नंबर की पिन के ऊपर वोल्टेज चेक कर लेने हैं। वहाँ पे 3.3 वोल्ट आएंगे, उसके बाद में ही वो डिटेक्शन में आएगा। और यहाँ पे इस तरह से सिलेक्ट करना है आपको जो भी पिन है और आपको ये हेडर पिन लगानी पड़ेगी। तो ENE के लिए आपको हेडर पिन कंपलसरी है, IT के लिए हेडर पिन लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ENE और नोवाटोन इन दोनों के लिए आपको हेडर पिन की ज़रूरत पड़ने वाली है।
लॉस्ट कम्युनिकेशन एरर आ रही है तो वो एरर किस कंडीशन में आएगी कि भाई आपका आईओ डिटेक्ट भी हो गया, प्रोग्रामिंग कर रहे हो लेकिन बीच में लॉस्ट कम्युनिकेशन एरर आ रहा है, तो ये कारण है आपका केबल, आपका यूएसबी केबल। तो आपको एक बात ध्यान में रखनी है, ENIT programmer को हो सके उतना शॉर्ट लेंथ का केबल आप उसके अंदर यूज़ करिए। ये कुछ 30 सेंटीमीटर के जो केबल आते हैं यूएसबी यूएसबी केबल, जिसको हम लोग अर्डिनो केबल भी कहते हैं, अर्डिनो ऊनो केबल, तो ये केबल सबसे आइडल है क्योंकि शॉर्ट लेंथ वाले केबल के अंदर रजिस्टेंस लो, रजिस्टेंस जो होता है वो लो होता है, जिसके कारण डेटा आपका जो है वो करप्ट नहीं होता है। कई कई केसों के अंदर पुराने R T eight zero nine F के अंदर हम लोगों ने ये देखा हुआ है कि लंबा यूएसबी केबल होने के कारण बायोस को प्रोग्राम करने में भी दिक्कत आती थी, कुछ कुछ जगह पे एरर दे रही थी। तो उस समय में भी हम लोग वही करते थे कि शॉर्ट लेंथ का यूएसबी केबल हम लोग यूज़ करते थे। तो हमें, हम ज़्यादातर बार यही सबको एडवाइस करते हैं कि आप यूएसबी केबल जो है वो शॉर्ट लेंथ का लीजिए, 30 सेंटीमीटर का मिल जाए, मिल जाएगा मार्केट से, आप इसी को यूज़ करिए, तो आपके ज़्यादातर प्रॉब्लम लॉस्ट कम्युनिकेशन के इस केबल के कारण आने वाले प्रॉब्लम होंगे, वो यहाँ से आप सॉर्ट आउट कर सकते हो। दूसरा है एफ सी सी केबल फॉल्टी, जिसको मैंने आईटी के अंदर बताया था, बिल्कुल वैसी ही चीज़ कि केबल फॉल्टी है तो भी आएगा। Short length USB cable use करिए, हमेशा ओरिजिनल एडेप्टर यूज़ करिए और check the USB ground cable. हाँ, ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आएगी लॉस्ट कम्युनिकेशन एरर के अंदर। हम लोगों ने 42 नंबर की पिन आईओ की, उसको हम लोगों ने ग्राउंड नहीं किया, तब तक ये एरर आएगी, आईओ डिटेक्ट होगी लेकिन प्रोग्रामिंग नहीं कर पाएगी। 42 नंबर की पिन क्या काम करती है ENE के लिए, मैं अभी आपको उसको, उसका थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। तो ENE को जब कभी भी हम प्रोग्राम करते हैं तो इसको एनेबल यानी कि प्रोग्रामिंग को एनेबल करने के लिए 42 नंबर की पिन को ग्राउंड करना पड़ता है, यानी कि इसको लॉजिक जीरो करना पड़ता है, तब आईओ इन चार पिनों के द्वारा प्रोग्रामिंग करती है। तो ये एनेबल पिन है। तो यहाँ पे एनेबल कब होगा? जब ये पिन ग्राउंड होगी। तो आपके प्रोग्रामर के द्वारा ये ग्राउंड किस तरह से हो रही है कि आपके प्रोग्रामर के अंदर जो आपको केबल दी गई है, एक यूएसबी केबल आपको दी गई है हेडर पिन के साथ में, वो यूएसबी जो है उसको आपको आपके मदरबोर्ड के किसी भी यूएसबी पोर्ट के अंदर लगाना है। जिस मदरबोर्ड को आपको प्रोग्राम करना है उस मदरबोर्ड के यूएसबी पोर्ट के अंदर वो पिन लगानी है।
तो वो लगाने से होगा क्या कि आपकी 42 नंबर की पिन को वो ग्राउंड कर रहा है। तो 42 नंबर की पिन को हमेशा ग्राउंड है या नहीं है वो चेक करना है। और आप एक काम ये भी कर सकते हैं कि आप मदरबोर्ड का ग्राउंड ले लीजिए और इस प्रोग्रामर का जो यूएसबी पोर्ट का जो ये बॉडी है वो ग्राउंड, इन दोनों को मल्टीमीटर से चेक कर लीजिए क्या ग्राउंडिंग दिखाई दे रहा है, यानी कि कंटिन्यूटी आ रही है, तो आपका 42 नंबर का पिन जो है वो सही तरीके से ग्राउंड हुआ है। ये उसकी सीधी आइडेंटिटी है। तो 42 नंबर की पिन अगर आपकी ग्राउंड नहीं हुई है, आपने यूएसबी केबल खुला ही छोड़ के रखा है, तब भी आपको लॉस्ट कम्युनिकेशन की एरर आएगी। आपका ई एन ई फोल्टी है, मदरबोर्ड फोल्टी है, तो भी ये प्रॉब्लम आएगी। और मैंने आपको 33 और 37 के बारे में बता दिया कि 33 और 37 नंबर की पिन के ऊपर आपको 3.3 वोल्ट मिलने चाहिए, तभी ई एन ई आपकी प्रोग्राम करने के लिए रेडी होगी। और कुछ कॉमन प्रॉब्लम अभी भी आपको मैं ग्रुप के अंदर जो आ रहे हैं वो ये है कि कई बार लोग पूछते रहते हैं कि सर इसका ईसी का बायोस का फाइल कहाँ पे मिलेगा। जैसे कि समझो कि आपको कोई भी आईओ का फाइल चाहिए तो उसको किस तरह से निकाला जाता है उसका भी मेरी चैनल के ऊपर वीडियो है। आप मेन बायोस से आपकी ईसी की फ़ाइल को निकाल सकते हो। और दूसरा एक रास्ता ये है कि ज़्यादातर बायोस हम लोगों ने ऑलरेडी enit के S I O support group के अंदर अपलोड कर ही दिए हैं। आपको ग्रुप में पूछने से पहले आप ये कर सकते हो कि आपके बोर्ड, आपका बोर्ड का जो नंबर है वो बोर्ड का नंबर आप यहाँ पे टाइप करिए और आपको ग्रुप के अंदर से वो फाइल मिल जाएगी। ज़्यादातर आपको फाइल मिल ही जाती है। जैसे कि समझो यहाँ पे आप लिखोगे सर्च में N B eight six zero nine, तो जैसे ही आप लिखोगे आपको यहाँ पे देखिए बायोस की फाइल मिल ही जाएगी। और इस तरह से पिन कॉन्फ़िगरेशन से लेके सब कुछ आपको enit का देखो इस तरह से पिन कॉन्फ़िगरेशन भी मिल जाएगा। तो आपको सर्च कर लेना है टेलीग्राम के सर्च बार में जाके, आपको ज़्यादातर फाइलें अपलोडेड मिलेगी। या फिर आप यहाँ पे ग्रुप में आके ग्रुप में यहाँ पे 2828 फाइल्स यहाँ पे अपलोडेड है, तो यहाँ से भी आप सर्च कर सकते हो, आपको आपकी आईओ की फाइल यहीं से मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती है तो आप ग्रुप के अंदर रिक्वेस्ट करिए, आपको ग्रुप के द्वारा आपको कोई ना कोई मेंबर आपको ये फाइलें शेयर कर देगा। तो ये हुआ कुछ कॉमन प्रॉब्लम, कुछ कॉमन एरर और नए enit के सॉफ्टवेयर के बारे में जो अपडेट है उसके बारे में। और अभी-अभी मैंने जो ये सॉल्यूशन दिया हुआ है कि इनको यही प्रॉब्लम आ रहा था कि अपडेटेड फर्मवेयर, और ये बहुत टाइम से ये प्रॉब्लम आ रही थी, इसीलिए मुझे लगा कि इसके बारे में एक वीडियो बनाना चाहिए तो आपको इजीली मैं इसको प्रैक्टिकली समझा सकूँ। आई होप आपको ये सब क्लियर हुआ होगा। और अगर आपको और कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है enit programmer के रिलेटेड, तो आप ENIT S I O support group के अंदर यहाँ पे लिख सकते हैं। Have a nice day, thank you very much.